नमस्कार, INBCN NEWS के Din Vishesh कार्यक्रम में मैं दिशा आप सभी का स्वागत करती हूँ। बैडमिंटन खिलाड़ी सौरभ वर्मा का आज ही के दिन 30 दिसंबर उन्नीस सौ बावन को जन्म हुआ था। वह भारतीय राष्ट्रीय चैंपियनशिप में 3 बार के पुरुष एकल खिताब की चैंपियन है। वर्मा करियर की उच्च विश्व रैंकिंग में नंबर 1 पर पहुंच गए।
सौरभ वर्मा ने अपने पिता सुधीर वर्मा द्वारा पेश की गई छोटी उम्र में बैडमिंटन में अपना करियर शुरू किया। 2011 में उन्होंने सीनियर एकल वर्ग में भारतीय राष्ट्रीय चैंपियनशिप जीती। वर्मा ने बहरीन इंटरनेशनल चैलेंज जीतकर अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय खिताब जीता। उसी वर्ष वह पूर्व ओलंपिक चैंपियन तौफिक हिदायत से हारने के बाद इंडिया ओपन गोल्ड में उपविजेता रहे। 2012 में सौरभ वर्मा करियर के उच्चतम स्तर पर पहुंच गए। विश्व रैंकिंग में 30, पूरे वर्ष सर्वश्रेष्ठ परिणामों के साथ मलेशिया और Thailand open ground premier league gold में क्वार्टर फाइनलिस्ट थे। साथ ही चाइना मास्टर सुपर सीरीज में भी। सौरभ वर्मा ने 2013 और 2014 में बैक टू बैक अंतर्राष्ट्रीय खिताब जीते। उनमें से पहला 2013 टाटा इंटरनेशनल चैलेंज मुंबई में आयोजित किया गया, जहां उन्होंने प्रणय कुमार को हराया। वर्मा ने 2014 ईरान फर्स्ट इंटरनेशनल चैलेंज में एले गुना धर्मा को हराकर अगला खिताब हासिल किया और 2014 ऑस्ट्रियन इंटरनेशनल चैलेंज में चैंपियन बनकर लगातार तीसरा खिताब हासिल किया, जिससे उनके उच्च रैंक वाले प्रतिद्वंदी व्यूसीजेन हाओ परेशान हो गए।
जिनकी शायरी आज भी नारों की तरह इस्तेमाल होती है, जिनके शेर इकबाल का सबब बने, जिनके लेखन ने बेलगाम सत्ता के खिलाफ प्रतिरोध को स्वर दिया। हम बात कर रहे हैं हिंदी के उस महान शायर दुष्यंत कुमार की, जिन्हें जिंदगी तो मिली महज 44 साल की, लेकिन नौजवानों की एक पूरी नस्ल को जीने की मकसद दे गए। और वो कोई और नहीं, गजलकार दुष्यंत कुमार त्यागी थे। आज ही के दिन 1975 में उनका निधन हुआ था।
27 सितंबर 1931 को उत्तर प्रदेश की बिजनौर जनपद की नाजिबाबाद के राजपुर नवदा ग्राम में पैदा हुए हिंदी के समर्थ कवि और गजलकार दुष्यंत कुमार त्यागी का बहुत कम उम्र में 30 दिसंबर 1975 को दिल का दौरा पड़ने से निधन हो गया। दुष्यंत कुमार ने लेखन में जब कदम रखा तो शायरी में ताज भोपाली और कैफ भोपाली तो हिंदी कविता में अज्ञेय और मुक्तिबोध का राज था। ऐसे में दुष्यंत कुमार ने अलग पहचान और दगीर अंदाजे बयां का जो रास्ता अख्तियार किया, उसका असर दशकों बाद भी बना हुआ है। मत कहो आकाश में कोहरा घना है, यह किसी की व्यक्तिगत आलोचना है। जीवन ने दुष्यंत कुमार को ज्यादा समय दिया होता तो हिंदी गजल और कविताओं के वे और समृद्ध कर पाती। आपातकाल के खिलाफ लिखी गई उनकी ज्यादातर गजलें साए में धूप नामक संग्रह में है। उन्होंने एक कंठ विषप्याई और मसीहा मर गया, सूर्य का स्वागत, छोटे-छोटे सवाल जैसे कई दूसरे काव्य नाटक, काव्य संग्रह और उपन्यास लिखे, जिनमें कई रचनाएं आज भी लोगों की जुबान पर है।
एक जंगल है तेरी आंखों में, मैं जहाँ राह भूल जाता हूँ, तो किसी रेल सी गुजरती है, मैं किसी पुल सा थथरता हूँ, ये भी उन्हीं की लिखावट है।
विक्रम अंबालाल साराभाई का जन्म अहमदाबाद में 12 अगस्त 1919 को हुआ था। उनके पिता अंबालाल साराभाई एक संपन्न उद्योगपति थे तथा गुजरात में कई मिलों के स्वामी थे। कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के सेंट जॉन कॉलेज से डॉक्टर की डिग्री हासिल की। आज ही के दिन 1971 में उनका निधन हुआ था।
12 अगस्त 1919 को जन्मे साराभाई उस पीढ़ी के सदस्य थे जो भारतीय पुनर्जागरण काल के नेताओं की कहानियां सुनते हुए बड़ी हुई थी या उन्हें देश में काम करते हुए देख रही थी। महात्मा गांधी, रविंद्रनाथ टैगोर, पंडित जवाहरलाल नेहरू सहित अपने अपने क्षेत्र के दिग्गज इस दौर में मौजूद थे और उनकी मानवीय विचारधारा से साराभाई ताउम्र प्रभावित रहे। हालांकि जिस तरह के काम साराभाई ने किए हैं, इस आधार पर उन्हें भी भारतीय पुनर्जागरण काल का प्रतिनिधि माना जा सकता है। उस दौर में परमाणु वैज्ञानिक डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा भारतीय वैज्ञानिक समुदाय के अगुवा थे। सिर्फ भारत में ही नहीं, अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी में भी भाभा की खासी प्रतिष्ठा थी। परमाणुओं में इलेक्ट्रॉन की गति स्थिति से संबंधित बोर मॉडल देने वाले नील्स बोर के साथ साथ उस जमाने के और दूसरे जाने माने भौतिक वैज्ञानिकों के साथ भाभा काम कर चुके थे और वे परमाणु ऊर्जा शांतिपूर्ण उपयोग के बड़े हिमायती थे। जैसे कलाम को साराभाई ने पहचाना था, वैसे ही भाभा ने साराभाई की प्रतिभा को पहचाना था। अपनी पढ़ाई के बीच उन्नीस सौ उनतीस में भाभा भारत आए थे और इसी समय दूसरा विश्व युद्ध छिड़ गया। इसके बाद उन्होंने यूरोप जाने का विचार छोड़ दिया और बैंगलोर के इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस से जुड़ गए। कैम्ब्रिज से लौटे साराभाई को भी अपने अध्ययन और शोध के लिए यही ठिकाना मिला और आखिरकार उनकी यहाँ भाभा से मुलाकात हुई। अद्भुत वैज्ञानिक मेधा से संपन्न इन दोनों वैज्ञानिकों की मुलाकात अपने अपने अध्ययन क्षेत्रों के मुताबिक दो विपरीत ध्रुवों की मुलाकात थी। दोनों ने कॉस्मिक किरणों के क्षेत्र में अनुसंधान किया था, लेकिन भाभा जहां अनुविज्ञान में दिलचस्पी रखते थे तो साराभाई के अध्ययन का क्षेत्र अंतरिक्ष विज्ञान था।
BCN news के Din Vishesh कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। ऐसी अन्य और खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।